वेल्कम बैक इस वीडियो में हम देखेंगे कि react में image को कैसे यूज करते हैं तो इसका different different तरीका होता है यह situation के उपर depend करता है और example मान लो कि अगर image जो है वो API के थुरू आ रहा है ठीक है तो जैसे कि हमारा यह product की title और price आ रहे है तो इसी तरीके से API के थुरू मान लो कि image का URL आ रहा है तो इस case में हम इसको कैसे display करेंगे तो पहले हम इसको देखते हैं बाकि फिर एक दो और option है वो भी मैं आपको बता API के थुरू आ रहा है यहां कि यहां पर यह डेटा जो है यहां पर यह data अड़ हो रहा है static तो यहां पर जब यह API के थुरू आएगा तो इसी तरीके से जो है यहां पर मैं क्या करता हूं कि एक dummy URL add कर देता हूं ठीक है यहां पर हमारा जो की है वह मतलब प्रोपर्टी जो है वह हमारा image है और इसकी value जो है यह URL है ठीक है तो इस तरीके से आपका URL बन करके आएगा API इस तरीके से नहीं होगा बट क्योंकि यह तो demo है बट type उसका यहीं होगा यानि कि path जो है वह इसी तरीके से बन करके आएगा यानि कि URL होगा और image का जो भी नाम वगरह है वह होगा और जो भी domain आपका जहां से API आ रहा होगा उसका जो domain होगा वह आएगा ठीक है तो यहां पर मैंने example के लिए एड किया है यह unsplash का URL है यह क्या करता है random image जो है वह generate करता है ठीक है तो हमने demo के लिए इसको एड किया है बट यह इसी तरीके से आपका जो है object बन करके जो है वह listing आएगा आपके जो भी जो भी आपका product मतलब जो भी project होगा उसके इसाम से जो API होगी वह इसी त product आ रहा है API की तरूप ठीक है तो अब हमें इस image को क्या करना है कि display करना है तो जहां पर हमारी listing आ रही वहां पर इसको display करेंगे तो यह listing हमारा जो है वो component के अंदर में product info जो है इसके अंदर आ रहा है तो यहां पर मालो की title के उपर मैं इससे display करता हम जैसे simple static HTML के अंदर ज में भी आएगा cell closing simple image के बाद src होता है ठीक है अब इस src के एंदर में आपका जो है पाथ आता image का और उसके बाद all tag होता है जिसमें के आपका क्या करते है कि all tag हम है add करते है ठीक है तो अब इन दोनों को क्या करना है कि dynamic करना होगा आपको तो जैसे यहां पर हमार product dot title आ image को gate करना होगा तो इसको मैं यहां पर copy कर देता हूं और यहां पर क्या होगा है कि इस src को हम क्या करेंगे dynamic कर देंगे यानि कि simply यहां पर इस तरीके से curly bracket add कर देना है और उसके बाद यहां पर product dot image add कर देना है ठीक है अब रहा सवाल कि इस alt को आपको dynamic करना है तो इसके दीसके लिए आपको simply यहां पर image को नाम add करना होगा तो हम यहां पर image का नाम थम्नम्ना पता नहीं तो हम क्या करते हैं की simply title display कर देते हैंoin कि product ka title display कर देते हैं तो जो भी product the title होगा वह आपके product का नेम आ जाएगा ठीक है तो यह हो गया हमारा सिंपली अब इसके हम सेव कर देते हैं अब अगर आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर आपको जो इमेज है वो आपको इस तरीके से डिस्पले हो जाएगे ठीक है तो यह रेंडेम इमेज है तो इसलिए आ रहा है बागे आपका जो इमेज होगा वो आपको इस तरीके से डिस्पले होता है तो यह तो इस तरीके से आप इसको डिस्पले कर सकते हैं इसको मानलों कि API से नहीं आ रही है कोई static assets है जैसे कि आपके प्रोडक्ट के folder के अंदर में पड़ा हुआ है इसके अंदर दो image आ रहे है तो अब हमें क्या करना है कि इस image को एड़ करना है इसको हम कैसे add कर सकते हैं तो इसको मैं क्या करता हूं कि यहां पर जो हमने image add किया है इसको मैं यहां से cut कर लेता हूं क्योंकि हमें यहां पर इसको नहीं देखाना है ठीक है अब हमें क्या करना है कि logo को दिखाना है मुझे यहां पर है तो इसके लिए मैं क्या करता हूं कि header component में जाता हूँ और यहां पर मुझे logo दिखाने है ठीक है तो यहां पर मैं simply image add कर देता हूँ ठीक है और alt tag जो है यहां पर मैं क्या करता हूँ कि हटा देता हूँ क्योंकि यहां पर हमार पास product available नहीं है ठीक है तो यह इसको हम dynamic करेंगे नहीं करें और static यहां पर नेम महिए यहां लिकिन पर हमारा जो नियम है वहीं क्यों है हम क्या करना है इस को हमें call करना है इस png file को दो यहां कि logo dot png को तो इसके लिए simply हम क्या गर सकते हैं कि यहां पर import file का जो भी नाम है उसे साब से एक नाम रख लेते हैं तो इसको as a logo रख लेते हैं और इसका path जो हो जाएगा from dot dot slash image folder slash slash logo dot png हो जाएगा ठीक है तो यह हमारा import हो गया है अब simply इस logo जिस नाम से हमने मैं मतलब import किया उसको simply हम यहां से copy करें यहां पर हम add कर देते हैं तो इतना हमें करना है अब इसे मैं save कर देता हूँ अब आप यहां पर देख सकते हैं कि header में यह इस तरीके से display हो रहा बट यह अजीव लग रहा क्योंकि बहुत size में बहुत बड़ा है इसका size आपको अगर चोटा करना है तो जैसे image में आप class add करते हैं class name add करके उस तरीके से आप यहां पर कोई class name add करके इसके अंदर define कर सकते हैं जो पर आपको class का name है for example मालो की main logo या फिर logo कुछ इस तरीके साप add कर सकते हैं या फिर simply आप यहां पर इसका size define कर सकते हैं with का use करके इस with use कर लिया हमने यहां पर मैं 20 add कर देता हूं ठीक है अब क्या ही है यहां पर यह display हो रहा है size जो है इसका चोटा हो गया अब यह इस तरीके से display हो रहा है ठीक है तो यह तो तरीका है कि अगर आपके पास अगर png या jpg image है तो आप इस तरीके साप add कर सकते हैं बट अगर आपको svg add करना हो तो आपको आप फिर कैसे add करेंगे ठीक है तो svg को add करने के लिए svg का code जो है उस तरीके से add किया जाता है बाकि आप src में भी add कर सकते हैं तो इस तरीके से करके बट वह इस तरीके से display नहीं होगा ठीक है तो इसका एक और अलग तरीका मैं आपको बताता हूं especially वह इस वीजी के लिए है मैं क्या करता हूं कि यहां पर इसको मैं comment कर देता हूं कि ताकि आप इसको बाद में आप यह code में available है आप चाहे तो यह आपको वहां से भी मिल जाएगा ठीक है और मैं इससे भी यहां से मैं remove कर देता हूं ठीक है तो अब हमारे यह क्या है कि जैसे पहले की तरह था वैसी हो गया है ठीक है अब हमें क्या करना है कि इस svt को image को use करना है तो इसके लिए simply क्या करना है आपको जैसे हमने यहां पर use किया था same इसी तरीके से हम इसको इंपोर्ट कर सकते हैं ठीक है बट इसमें क्या करना होगा आपको कि यह जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं लोगों इसको react component as a react component to use करना पड़ेगा ठीक है तो आपको इसको simply क्या करना है कि यहां पे एक bracket add करना है करली bracket और इसके अंतर लिखना है react component as logo ठीक है यह हो गया और फिर यहां पे आपको उसका जो path है यानि कि logo.svg ठीक है अब यह हमारे import हो गया है अब हम इसको क्या कर सकते कि ऐसे component यहां पे हम add कर सकते हैं ठीक है तो component simply इसको इसको copy करना है और फिर हम यहां पे इसको ठीक है इस तरीके से हम इसको add कर सकते हैं यहां पे या फिर इसके बाहर आपको add करना हो यहां पे इस तरीके से अगर आपको add करना हो कहीं पे भी add करना चाहते हैं आप वहां पे add कर सकते हैं ठीक है तो मैं क्या करता हूँ इसको यहीं पे add कर देता हूँ अब इसे सेव कर दीजी अब आप यहां पर देख सकते हैं कि इमेज जो है वो हमारा आ रहा है मतलब बट साइज इसका काफी है तो आप इसको भी आप छोटा कर सकते हैं जैसे हमने इमेज टैग भी यूज़ किया था तो simply यहां पर विद्ध एड़ करके कमा लोगे 20 मेट कर देता हो को ठीक है तो यह अट हो जाए अपका तो यह इस तरीकी सा है साइज आज आजाएगा और यहां पर लूगा हो शूंपल सा तरीका है इस तरीके से आपको जो है आप YOOZ कर सक जहां भी मर्जी हो वहां पर भी आप SVG हो या PNG हो या JPG हो जो भी हो आप इसको अलग अलग तरीके से यूज कर सकते हैं या फिर अगर API की दुरू आ रहा हो तो इसको भी तरीका में आपको बताया और अगर PNG हो तो इस तरीके से इमेज का इमेज में SRC को यूज करके भी कर सकते हैं या फिर अगर आपका SVG है तो उसको आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं ठीक है तो अगर यह जैसे आपका SRC है तो आप जब ब्रावजर पर जाएंगे तो यह आपको कुछ इस तरीके से डिस्पले होगा इस तरीके से ड image के अंदर source के अंदर आगर आपके इसको call क्या होता तो यह इस तरीके से svg tag नहीं होता यह image के अंदर में simply जैसे path होता है उस तरीके से यह आपता तो यह फर्क है आपको इस तरीके से अगर call कराना हो तो आपको यहां पर कि image को हम कैसे use करते है react के अंदर में I hope के चीज़े जो है आपको समझ में आई होगी तो इस वीडियो के लिए इतना ही मिलता हूं मैं आपको next वीडियो में तब तक के लिए वीडियो का आप लाइक करें comment करें share करें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe जरूर कर ले